Hi guys, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे class 4 की science chapter number 1 characteristics and life process of organisms. तो चलिए आइए शुरू करते हैं। On the way from your home to school, घर से स्कूल तक जाते हुए you would have seen many things, आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी। Make a list of the things you see every day, उन चीज़ों की लिस्ट बनाएं जो आप रोज़ देखते हैं। तो चलिए लिस्ट बनाते हैं। Plants, birds, cycles, cars, houses वगैरह वगैरह। You may add these things in a list. तो हमने एक लिस्ट बना ली है। How would you decide that things are living और नॉन लिविंग? अब इन चीज़ों में से आप कैसे डिसाइड करेंगे कि कौन सी चीज़ें लिविंग थिंग्स हैं और कौन सी नॉन लिविंग थिंग्स हैं? तो सबसे पहले living things and non living things की डेफिनेशन देख लेते हैं, जो कि आपने छोटी क्लासों में पढ़ी होगी, तो जल्दी से दोहरा लेते हैं। लिविंग थिंग्स वो चीज़ें जो बढ़ती हैं, सांस लेती हैं, खाना खाती हैं, एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकती हैं, उनको लिविंग थिंग्स कहते हैं। और वो चीज़ें जो ना हरकत कर सकती हैं, ना बढ़ती हैं, ना खाना खाती हैं, उनको नॉन लिविंग थिंग्स कहते हैं। अब आइए लिविंग थिंग्स की कुछ करैक्टरिस्टिक्स देखते हैं। Characteristics ऑफ लिविंग थिंग्स, कि लिविंग थिंग्स की क्या खसूसियात हैं। पहली खसूसियत ये है, living things use food to remain alive. जानदार चीज़ों को ज़िंदा रहने के लिए खुराक की ज़रूरत होती है। खाने के बगैर कोई भी जानदार चीज़ ज़िंदा नहीं रह सकती। जैसे जानवर हो गए, उनको भी खुराक की ज़रूरत होती है, उसके बगैर वो ज़िंदा नहीं रह सकते। इंसान, इंसान को भी खुराक की ज़रूरत होती है, इसके बगैर वो ज़िंदा नहीं रह सकता। प्लांट्स को भी खुराक की ज़रूरत होती है, लेकिन वो खुराक बाहर से नहीं लेते, वो अपनी खुराक ख़ुद बनाते हैं। जबकि जानवर और इंसान अपनी खुराक हासिल करने के लिए दूसरों पर डिपेंडेंट होते हैं। लिविंग थिंग्स ब्रीथ, जानदार चीज़ें सांस लेती हैं। जैसे जानवर भी सांस लेते हैं, इंसान भी सांस लेते हैं और पौधे भी सांस लेते हैं। इंसान ऑक्सीजन को जज्ब करता है अपने अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड को सांस के ज़रिए बाहर खारिज करता है। जबकि पौधे जो हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड ऑब्जर्व करते हैं और ऑक्सीजन को खारिज करते हैं। थर्ड क्वालिटी या थर्ड करैक्टरिस्टिक लिविंग थिंग्स की है, लिविंग थिंग्स कैन मूव। जानदार चीज़ें हरकत कर सकती हैं। जानवर एक जगह से दूसरी जगह आ जा सकते हैं, इंसान भी एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकता है। सिर्फ पौधे एक ऐसा जानदार हैं जो अपनी जगह से हरकत नहीं कर सकते। Living things produce living things of their kind. जानदार चीज़ें अपने जैसे ही बच्चे पैदा करती हैं। ठीक है, इंसानों के बच्चे भी इंसानों जैसे होते हैं और जानवरों के बच्चे भी जानवरों जैसे ही होते हैं। चंद एक जानवर ऐसे हैं जिनके बच्चे जब पैदा होते हैं तो उन जैसे नहीं होते, जिनमें फ्रॉग, बटरफ्लाई वगैरह शामिल हैं। और बेजान चीज़ें बच्चे पैदा नहीं करती, वो जैसी होती हैं वैसी ही रहती हैं। लिविंग थिंग्स कैन ग्रो, जानदार चीज़ें बढ़ती हैं। जैसे एक बच्चा छोटा सा होता है, फिर बढ़ता बढ़ता एक बड़ा आदमी बन जाता है और फिर, फिर बूढ़ा हो जाता है। इसी तरह जानवर भी पहले छोटा सा बच्चा होता है और फिर बढ़ते बढ़ते वो बड़ा हो जाता है और आखिर बूढ़ा हो जाता है और वो मर जाता है। यानी लाइफ प्रोसेस चलता रहता है। और लिविंग थिंग्स कैन सेंस, जानदार चीज़ें महसूस कर सकती हैं, गर्मी सर्दी हर चीज़ को फील कर सकती हैं। आप जानवरों, जानवर जो हैं वो भी महसूस कर सकते हैं कि गर्मी है या सर्दी है। इसी तरह इंसान भी हर चीज़ को फील कर सकता है। इसके बाद आपसे एक सवाल पूछा गया है, can you think of some more qualities of living things? क्या आप इसके अलावा जानदारों की कुछ खसूसियात बता सकते हैं? तो some more qualities of living things are, living things are made up of cells. जानदार अशिया सेल से या खुलियात से बनी हुई होती हैं। Living things adapt to the environment. जानदार माहौल से मुताबिकत रखते हैं, यानी जैसा भी वहाँ का एनवायरनमेंट होता है जानदार अपने आप को उसके मुताबिक ढाल लेते हैं। लिविंग थिंग्स नीड एनर्जी। जानदार चीज़ों को काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। List down a few characteristics of a vehicle that are also found in living things. गाड़ी की चंद ऐसी खसूसियात की फहरिस्त बनाएं जो जानदारों में भी पाई जाती हैं। There are two characteristics of a vehicle that are also found in living things. गाड़ी की दो ऐसी खसूसियात हैं जो जानदारों में भी पाई जाती हैं। Vehicles can move from one place to another. गाड़ियाँ एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकती हैं। Vehicles consume energy. गाड़ियाँ एनर्जी इस्तेमाल करती हैं। इसी तरह जानदारों को भी काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है। Next topic is characteristics of major groups of living things. यानी जानदारों के जो मेजर ग्रुप हैं, बड़े ग्रुप हैं, उनकी खसूसियात क्या हैं। तो जानदारों के टू मेजर ग्रुप्स हैं, नंबर वन प्लांट्स और number two animals. Do you know that both plants and animals are living things? क्या आप जानते हैं कि पौधे और जानवर दोनों जानदार चीज़ें हैं? You might have seen animals like butterfly, sparrow, goat, cow and fish. आपने जानदार देखे होंगे जैसे तितली, चिड़िया, बकरी, गाय और मछली वगैरह। You might have also seen plants like trees of apples, bananas, oranges and mangoes. इसी तरह आपने पौधे भी देखे होंगे, अ, सेब के दरख्त, केले के, माल्टे के और आम के। If both plants and animals are living things, then what is difference between them? अगर ये दोनों चीज़ें जानदार हैं तो इनमें फ़र्क क्या है? The two major groups of living things are plants and animals. जानदारों के दो बड़े ग्रुप हैं, एक पौधे और दूसरे जानवर।
Similarities and differences between plants and animals. पौधों और जानवरों में फ़र्क क्या है और उनकी सेम चीज़ें क्या हैं। Look at the pictures of a mango tree and a goat. ये एक बकरी की और एक आम के दरख्त की तस्वीर को देखें। Analyse the differences and similarities between these two living things. अब इन दोनों में जो चीज़ें एक जैसी हैं और जो मुख्तलिफ हैं वो बताएं। तो नीचे आपको एक वेन डायग्राम के ज़रिए बताया गया है। तो ये वेन डायग्राम के बारे में पहले देख लेते हैं। वेन डायग्राम में similarities are shown in its centre. जो दरमियान वाला हिस्सा होता है इसमें सिमिलरिटीज़ बताते हैं कि कौन सी चीज़ें एक जैसी हैं, वो दरमियान में लिखते हैं। और and differences are shown on its sides, और जो फ़र्क होते हैं उनको साइडों पे लिखते हैं। तो अब ये वेन डायग्राम के ज़रिए प्लांट और एनिमल्स की सिमिलरिटीज़ और डिफरेंसेस शो करने हैं। अब देखते हैं डिफरेंसेस क्या हैं। Plants are usually green in colour, पौधे हमेशा अक्सर सब्ज़ रंग के ही होते हैं, जबकि animals are usually of various colours, जबकि जानवर बहुत सारी किस्मों के होते हैं। Plants are able to make their own food, पौधे अपना खाना खुद बनाते हैं। Animals are dependent on plants and other animals for their food, जबकि जानवर अपनी खुराक के लिए पौधों और दूसरे जानवरों पर इन्हिसार करते हैं। Plants are unable to move from one place to the other, पौधे एक जगह से दूसरी जगह हरकत नहीं कर सकते। Animals are able to move from one place to the other, जबकि जानवर एक जगह से दूसरी जगह हरकत कर सकते हैं। अब इसमें सेम चीज़ें क्या हैं दोनों में? नंबर वन ग्रो, दोनों बढ़ते हैं। नंबर टू रिस्पायर, दोनों सांस लेते हैं। नंबर थ्री रिप्रोड्यूस, दोनों बच्चे पैदा करते हैं, दोनों अपनी नस्ल को आगे बढ़ाते हैं, मुख्तलिफ तरीक़ों से बढ़ाते हैं दोनों, लेकिन बढ़ाते हैं। Do you know living things have characteristics of exertion and sensitivity, यानी जानदार चीज़ों में ये खसूसियत है कि वो महसूस कर सकती हैं और एक्सर्शन का मतलब है कि गंदगी खारिज करती हैं। Both plants and animals need food, sunlight, water and air. जानवरों और पौधों दोनों को ज़िंदा रहने के लिए खुराक, सूरज की रोशनी, पानी और हवा की ज़रूरत होती है। Plants provide oxygen to the environment, thank you plants. Plants हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं, शुक्रिया प्लांट्स, क्योंकि अगर ऑक्सीजन ना हो तो हम ज़िंदा नहीं रह सकते। तो पौधे हमारे लिए ऑक्सीजन फराहम करते हैं, जो कि बहुत अच्छी खसूसियत है। Next topic is classification of animals, यानी जानवरों को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है। Animals are divided into two major groups on the basis of वर्टिब्रा, कॉलम और बैकबोन, यानी बैकबोन या रीढ़ की हड्डी के बेसिस पे जानवरों को दो हिस्सों में तकसीम किया गया है। Vertebrates, animals having backbone, vertebrates वो जानवर जिनकी रीढ़ की हड्डी है। Invertebrates, animals having no backbone, invertebrates वो जानवर जिनके रीढ़ की हड्डी नहीं है। Pictures of some vertebrates are given below. जिन जानवरों में रीढ़ की हड्डी है उनकी तस्वीरें नीचे दी गई हैं।
Fish, frog, lizard, pigeon, cat.
Pictures of some invertebrates are given below. और वो जानवर जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं है उनकी तस्वीरें भी नीचे दी गई हैं। Cockroach, honey bee, butterfly, starfish. अब आपके लिए एक एक्टिविटी दी गई है, एक स्क्रैप बुक लें, उसमें जानवरों की बहुत सारी पिक्चर्स पेस्ट करें और फिर उनको डिवाइड करें वर्टिब्रेट्स और इनवर्टिब्रेट्स में, और फिर उसमें से तलाश करें कि कौन से जानवर जो हैं वो पाकिस्तान में पाए जाते हैं। Next topic is about classification of plants, यानी अब पौधों को कितने हिस्सों में तकसीम किया जाता है। There are two major groups of plants. पौधों के दो बड़े ग्रुप्स हैं। नंबर वन फ्लावरिंग प्लांट्स, वो पौधे जिन पर फूल उगते हैं। Number two non flowering plants, वो पौधे जिन पर फूल नहीं उगते। फ्लावरिंग प्लांट्स कौन कौन से हैं? Plants on which flowers grow are called flowering plants.
वो पौधे जिन पर फूल उगते हैं उन्हें फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। कौन कौन से हैं? Mustard, rose, sunflower,
guava and lemon are examples of flowering plants. ये सब जो हैं फ्लावरिंग प्लांट्स की मिसालें हैं। Flowering plants may be herbs, shrubs and tree. फूलों वाले पौधे जो हैं वो हर्ब यानी जड़ी बूटियां भी हो सकती हैं, श्रब्स झाड़ियां भी हो सकती हैं, एंड ट्रीज और दरख्त भी हो सकते हैं। Flowering plants are of various colours and sizes. फूलों वाले पौधे मुख्तलिफ रंगों के और मुख्तलिफ साइजेस के होते हैं। Pictures of some flowering plants are given below. फूलों वाले पौधों की तस्वीरें नीचे दी गई हैं। Mustard, rose, sunflower, apple, lemon, guava. Non flowering plants. The plants on which flowers do not grow are called non flowering plant. वो पौधे जिन पर फूल नहीं उगते उन्हें नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स कहते हैं। Moss, fern and conifer, for example pine, juniper, thuja, sago palm are examples of non flowering plants. ये सब नाम जो मैंने लिए हैं ये नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स की मिसालें हैं। Pictures of some non flowering plants are given below. उनकी तस्वीरें नीचे दी गई हैं। Moss, fern, Pine, juniper, thuja, sago palm. Some more interesting information. Conifers are found in the northern areas of Pakistan. Conifers Pakistan के शुमाली इलाकाजात में पाए जाते हैं। फॉर एग्जांपल मरी, स्वात, कागान एंड चिलास में, इन इलाकों में ये पौधे पाए जाते हैं। Conifers are very important for our economy. हमारी मईशत के लिए कॉनिफर बहुत अहम है। Its wood is used for making furniture, construction material and ornamental things. इसकी लकड़ी से फर्नीचर बनता है और तामीराती काम में इस्तेमाल होती है और सजावट की चीज़ें भी बनती हैं। It is also used to make paper. ये कागज़ बनाने में भी इस्तेमाल होती है। The seed of some conifers are used as dry fruit such as pine nut, chilgoza. इनमें से कुछ कॉनिफर्स के जो बीज हैं वो खाने के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, जैसे चिलगोज़ा। Now draw this Venn diagram in your scrapbook and write the differences and similarities between flowering and non-flowering plants in it. एक वेन डायग्राम ड्रॉ करें और उसमें फ्लावरिंग और नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स की सिमिलैरिटीज़ और डिफरेंसेस बताएं। तो सिमिलैरिटीज़ क्या हैं? Living things, both are living things. Respire, both respire, दोनों सांस लेते हैं। नंबर थ्री ग्रो, दोनों ग्रो करते हैं। मेक देयर ओन फूड, दोनों अपनी खुराक खुद बनाते हैं। रिप्रोड्यूस, दोनों अमले तौलीद करते हैं। अब डिफरेंसेस क्या हैं? Flowering plants have flowers and fruits, flowering plant पर फूल और फल होते हैं और non flowering plants do not have flowers and fruits, और नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स पर ये दोनों चीज़ें नहीं होती। Produce by seeds, flowering plant जो हैं वो, अ, बीज से आगे बढ़ते हैं। Reproduce by spores, non flowering plants spores के ज़रिए बढ़ते हैं। और flowering plant dispersed by animals, यानी इसे जानवर जो हैं और हवा पानी एक जगह से दूसरी जगह फैलाते हैं, जबकि non flowering plant dispersed by air and water, ये हवा और पानी से मुंतशिर होते हैं। अब आपके लिए एक एक्टिविटी दी गई है, स्क्रैप बुक में प्लांट्स की तस्वीरें पेस्ट करें, फिर उनमें से नॉन फ्लावरिंग प्लांट्स और फ्लावरिंग प्लांट्स को अलग-अलग करें और चेक करें कि इनमें कौन-कौन से प्लांट्स पाकिस्तान में पाए जाते हैं। Next topic is biodiversity. Just look around you and observe the living things. सिर्फ अपने इर्द गिर्द देखें और लिविंग थिंग्स को ऑब्जर्व करें। Do all the living things look alike? क्या सब जानदार चीज़ें एक जैसी नज़र आती हैं? इफ़ नो, अगर नहीं, देन वाई, तो क्यों नज़र नहीं आती? All these living things are different in their function and structure. तमाम जानदार चीज़ें अपनी बनावट में और अपने काम के लिहाज से एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। The number of the types of living things present at a particular place is called biodiversity.
यानी लिविंग थिंग्स की एक ख़ास मिकदार जो किसी एक जगह पर पाई जाती है उसे बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। यानी कोई भी चीज़ जो उस जगह पे पाई जाती है वो वहाँ के माहौल से मुताबिकत रखती है। अब हमारे मुल्क का माहौल ऑस्ट्रेलिया या यूरोप के माहौल से बिल्कुल अलग है, इसलिए यहाँ पर जो जानदार, अ, या जानवर और पौधे या परिंदे पाए जाते हैं वो यूरोप में नहीं पाए जाते, तो इसको बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। We still do not know the actual number and kinds of living things present on the earth. हमें अभी तक ये मालूम नहीं है कि दुनिया में कितनी जानदार चीज़ें पाई जाती हैं, यानी अभी तक हम उनकी सही तादाद नहीं जानते। Many types of living things have become extinct. बहुत सारी जानदार चीज़ें नापैद हो चुकी हैं। The existence of many living things is in danger due to many factors such as destruction of habitat, change of climate, increase of temperature on earth and scarcity of water. और बहुत सारी जो जानदार चीज़ें हैं उनकी ज़िंदगी डेंजर में है, ख़तरे में है। क्यों है? आ, उनके रहने की जगह तबाह हो गई है, आबो हवा चेंज होती जा रही है, कहीं पे टेम्परेचर बढ़ रहा है और कहीं पे टेम्परेचर बहुत कम होता जा रहा है, और ज़-, ज़-, ज़मीन का दर्जा हरारत भी तेज़ी से बढ़ रहा है और पानी की किल्लत। Next topic is major body parts, vital organs and their functions. अब हम इस टॉपिक में इंसान के मेजर बॉडी पार्ट्स और बड़े-बड़े जो ऑर्गन हैं अहम, उनके बारे में और उनके फंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। Teeth, bones, lungs, heart, brain and muscles are major body parts and vital organs that
we will study here. दांत, हड्डियाँ, फेफड़े, दिल, दिमाग और मसल्स इंसानी जिस्म के अहम बॉडी पार्ट्स हैं, तो इसमें हम इन सब के बारे में पढ़ेंगे।
Teeth. Can you swallow large piece of bread or meat without chewing? क्या आप चबाए बगैर, अ, ब्रेड का या गोश्त का बहुत बड़ा टुकड़ा खा सकते हैं? Our teeth break our food into small pieces. हमारे दांत हमारी खुराक को छोटे-छोटे टुकड़ों में तकसीम करते हैं। There are four types of teeth that perform different roles in breaking the food. ये चार मुख्तलिफ़ किस्म के दांत हैं जो हमारी खुराक तोड़ने में अहम किरदार अदा करते हैं। आइए अब उनके नाम और उनके फंक्शंस देखते हैं। Incisor, biting and cutting food के लिए, खुराक को तोड़ने के लिए इस्तेमाल होता है। Canine, piercing food and tearing food, यानी खुराक को तोड़ने, उसके टुकड़े टुकड़े करने के लिए इस्तेमाल होता है। Premolar, chewing and grinding food, इससे हम खुराक को चबाते हैं और ग्राइंड यानी बारीक बारीक बिल्कुल बन जाती है खुराक। Molar, chewing and grinding food, ये भी खुराक को चबाने और, अ, उसको ख-, बिल्कुल बारीक बारीक पीसने में मदद करते हैं।
इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है, a tiger has large canines whereas a rat has large incisors. यानी चीते के कैनाइंस वाले दांत जो होते हैं वो बड़े होते हैं और रैट के इंसाइजर्स वाले दांत बड़े होते हैं। A tiger uses its canines for piercing the prey and rat uses its incisors for biting food और किलिंग इट्स प्रे। यानी टाइगर अपने कैनाइंस को इस्तेमाल करता है अपने शिकार को खाने के लिए और चूहे जो है अपने इंसाइजर्स को इस्तेमाल करते हैं अपने शिकार को मारने के लिए और खुराक को काटने के लिए। Now answer these questions. Which three body parts are in pairs? कौन से तीन बॉडी पार्ट्स हैं जो जोड़ों की शक्ल में होते हैं? Eyes, ears and hands are in pairs. तो आंखें, कान और हाथ पेयर्स की शक्ल में हैं। दूसरा सवाल, do all the teeth have the same shape? क्या तमाम दांतों की एक जैसी शक्ल होती है? तो आंसर है no, all the teeth do not have the same shape. नहीं, तमाम दांतों की एक जैसी शक्ल नहीं होती। What is the difference between molar and premolar teeth? Premolar और मोलर टीथ में क्या फ़र्क है? जवाब है molar teeth are large than premolar teeth. Molar teeth जो हैं वो प्री मोलर टीथ से बड़े होते हैं। How many teeth does a human being have? एक इंसान के कितने दांत होते हैं? आंसर है there are 32 teeth in human. इंसान के 32 दांत होते हैं। Next topic is about bones. अगला टॉपिक हमारा हड्डियों के बारे में है। Press any bone of your body. अपनी बॉडी की किसी भी बोन को, हड्डी को प्रेस करें, दबाएं। Is it hard or soft? क्या ये सख्त है या नरम है? Most bones are hard. ज़्यादातर हड्डियाँ सख्त होती हैं। They are of various sizes and shapes. ये मुख्तलिफ शक्लों और मुख्तलिफ साइजेस की होती हैं। For example, the bones of the arm are longer than those of fingers. बाजू की हड्डियाँ हाथ की हड्डियों से या उंगलियों की हड्डियों से लंबी होती हैं। All the bones are united with one another at joints. यानी जोड़ों के ज़रिए हड्डियों को एक दूसरे से जोड़ा गया है। All bones of the body make a frame called skeleton. ये सब हड्डियाँ मिलकर एक फ्रेम बनाती हैं जिसे स्केल्टन कहते हैं। Can you tell the function of bones? Can you tell the function of bones? What will happen if there are no bones in the human body? क्या आप हड्डियों का काम बता सकते हैं? अगर इंसान की बॉडी में हड्डियां ना हों तो क्या होगा? Bones make a structure of a human body. हड्डियां मिलकर इंसान का स्ट्रक्चर बनाती हैं। अगर हड्डियां ना होती तो हमारा कोई भी ढांचा ना होता। Complete the table.
ये हड्डियों के नाम और उनके फंक्शन बताएं। स्कल, खोपड़ी। Skull protects the brain. खोपड़ी दिमाग की हिफाजत करती है। रिब्स, पसलियाँ। Ribs protect heart and lungs. पसलियाँ दिल और फेफड़ों की हिफाजत करती हैं। बोन्स ऑफ द हैंड, हाथ की हड्डियाँ। Bones of hands help to grip and hold the things. हाथ की हड्डियाँ चीज़ों को पकड़ने और उठाने में मदद करती हैं। Bones of the leg. Bones of leg help in standing, walking, running and jumping. टांग की हड्डियाँ खड़े होने, चलने, भागने और कूदने में मदद करती हैं। Interesting information, there are 206 bones in the human skeleton. इंसान के जिस्म में 206 हड्डियां हैं। The bones of the arm and leg are hollow. बाजुओं की और टांगों की हड्डियां अंदर से खाली हैं। They have bone marrow. उनके अंदर बोन मैरो होता है। Blood is produced in bone marrow. और जो खून है वो बोन मैरो की वजह से बनता है। Next question is observe the lungs of a goat and touch them. बकरे के फेफड़ों का मुशाहिदा करें और उसे छू कर देखें तो आ, कैसे वो फील होते हैं। Answer is lungs feel soft like a sponge in touch. छूने पर फेफड़े नरम फोम की तरह महसूस होते हैं। What is the colour of the lungs? Lungs का कलर कैसा है? The colour of lungs is pink. फेफड़ों का रंग गुलाबी होता है। Why are the lungs spongy? फेफड़े जो हैं ये नरम नरम क्यों होते हैं? Lungs are spongy because they are many alveoli inside the lungs. फेफड़े स्पॉन्जी होते हैं क्योंकि इनमें बहुत सी एल्वोली होती हैं। What will happen if the air is filled into the lungs through a wind pipe? अगर किसी हवा की नाली के ज़रिए उसमें फेफड़ों में हवा भरें तो क्या होगा? If air is filled into the lungs through a wind pipe, the lungs get bigger and oxygen from the air pass into blood. अगर हवा हवा की नाली के ज़रिए फेफड़ों में दाखिल होती है तो फेफड़े फैल जाते हैं और हवा में मौजूद ऑक्सीजन खून में चली जाती है। When we breathe, which part of our body is filled with air? जब हम सांस लेते हैं तो हमारे जिस्म का कौन सा हिस्सा हवा से भर जाता है? तो इसका जवाब है lungs. During breathing air enters our lungs through nose. जब हम सांस लेते हैं तो नाक के ज़रिए हवा हमारे फेफड़ों में दाखिल होती है।
From nose air goes into a wind pipe. नाक से हवा विंड पाइप या हवा की नाली में जाती है। The wind pipe opens into two lungs. Wind pipe दो फेफड़ों में खुलता है। The lungs are surrounded by ribs. फेफड़ों के इर्द गिर्द पसलियां हैं। Our lungs keep on expanding and contracting. हमारे फेफड़े फैलते और सिकुड़ते रहते हैं। The exchange of oxygen between blood and air takes place in the lungs. Oxygen का जो एक्सचेंज है, खून में शामिल होना है, वो फेफड़ों के ज़रिए होता है। Next topic is heart. Put your hand on the ribs of the left side. बाएं तरफ अपनी पसलियों पर हाथ रखें। Do you feel the beat? क्या आपको बीट फील हो रही है? The beat you felt is that of the heart. जो धड़कन आपने महसूस की है वो दिल की है। The heart is surrounded by the ribs. दिल के इर्द गिर्द भी पसलियां हैं। It works like a pump throughout the life. दिल पूरी ज़िंदगी एक पंप का काम देता है। The muscles of the heart contract and relax. दिल के जो मसल्स हैं वो फैलते और आराम करते हैं, यानी फैलते और सिकुड़ते हैं। The function of the heart is to pump blood all over the body through the blood vessels.
दिल खून की नालियों के ज़रिए पूरे जिस्म को खून फराहम करता है।
तो ये हमारा दिल सारी ज़िंदगी हमारे पैदा होने से लेकर हमारे मरने तक हमें खून सप्लाई करता रहता है। Stomach. The stomach is a bag like organ. ये बैग की तरह का एक ऑर्गन है। It is present on the left side below the heart. ये बाईं तरफ दिल के नीचे है। It is the biggest part of the digestive tract. यानी जो हमारा निज़ाम हाजमा है उसका ये सबसे बड़ा हिस्सा है। It secretes digestive juice. इसमें से मुख्तलिफ़ किस्म के हाजमे के तेज़ाब या जूस पैदा होते हैं। The muscles of the stomach grind the food. मैदे के मसल्स जो होते हैं वो फूड को पीसते हैं। And the digestive juice digest the food. और जो इसमें से तेज़ाब निकलता है वो खुराक को हज़म करता है। Next topic is muscles. Muscles are present in various parts of the body. Muscles जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों में मौजूद हैं। Muscles are also attached with bones. Muscles भी हड्डियों से जुड़े हुए हैं। They are soft or can contract and relax. ये नरम होते हैं और ये भी फैलते और सिकुड़ते हैं।
They are pink or red in colour. ये रंग में गुलाबी या लाल होते हैं। You must have seen the meat of cow, goat or hen. आपने मुर्गी, बकरी या गाय का गोश्त देखा होगा। What is their colour? उनका रंग कैसा होता है? तो उनका रंग भी गुलाबी या लाल होता है। Muscles perform various functions. Muscles मुख्तलिफ़ किस्म के काम करते हैं। Muscles work with the bones and joints to help you move hands, arms, feet and legs. हाथ, बाजू, पाँव और टांगें हिलाने में हमारी मदद करते हैं। Due to these movements we can sit, walk, run and jump. इन हरकत की वजह से हम बैठ सकते हैं, चल सकते हैं, भाग सकते हैं और छलांग मार सकते हैं। Our heart pumps blood with the help of muscle. हमारा दिल भी मसल्स की मदद से खून को पंप करता है, यानी दिल के अंदर भी मसल्स होते हैं। Muscles move food through the digestive system. Muscles ही हैं जो खुराक को डाइजेस्टिव सिस्टम में धक्का देते हैं। It is due to muscles that our lungs expand and contract. और मसल्स की वजह से ही हमारे फेफड़े फैलते और सिकुड़ते हैं। Do you know, क्या आप जानते हैं, when the muscles attached with bones contract they pull the bones, कि हमारे जो मसल्स हैं वो हड्डियों से जुड़े हुए होते हैं और वो हड्डियों को खींचते हैं। Due to this bones move at the joint. इसकी वजह से हड्डियाँ जोड़ों से हरकत करती हैं। A joint is where bones are connected. और जॉइंट वो जगह है जहाँ पर हड्डियाँ जुड़ी हुई होती हैं। For example elbow, wrist, knee वगैरह। यानी हमारी कोहनी, हमारी कलाई और घुटना है, यहाँ पर दो हड्डियों के जोड़ जुड़े हुए हैं। Muscles work in pairs. Muscles हमेशा जोड़ों की शक्ल में काम करते हैं। When one muscle contracts the other relax. जब एक मसल जो है वो काम कर रहा होता है तो दूसरा आराम करता है। Interesting information, when we smile, जब हम मुस्कुराते हैं तो 14 मसल्स आर नीडेड, तो हमें 14 मसल्स चाहिए होते हैं। There are almost 600 muscles in a human body. इंसान के जिस्म में 600 मसल्स हैं। Almost half of the body weight is due to muscles. जिस्म का आधा वज़न मसल्स का होता है। Next topic is brain. The brain is the most important part of our body. हमारे जिस्म का सबसे अहम हिस्सा दिमाग है। It is present within our skull. ये हमारी खोपड़ी के अंदर होता है। It controls all the functions of our body. ये हमारे जिस्म के तमाम हरकत और कामों को कंट्रोल करता है। It collects information from different parts of our body. ये जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करता है, जमा करता है and decides the type of response our body should give. और ये फ़ैसला करता है कि बॉडी को किस किस्म का रिस्पॉन्स देना चाहिए।
Next topic is parts of plants and their function. पौधों के हिस्से और उनके काम। पहले आपके लिए एक एक्टिविटी दी गई है। Take a small flowering plant, एक छोटा सा फूल का पौधा लें। ऑब्जर्व इट वेरियस पार्ट्स, और इसके मुख्तलिफ हिस्सों का मुशाहिदा करें। Draw a sketch of the plant, पौधे का स्केच बनाएं, तस्वीर बनाएं। And label the parts of the plant, और पौधे के हिस्सों को लेबल करें, यानी उनके नाम लिखें। There are five important parts in a flowering plant. एक पौधे में पांच अहम हिस्से होते हैं। दीज आर कॉल्ड, और इन्हें कहते हैं रूट जड़ें, स्टेम तना, लीफ पत्ते, फ्लावर फूल एंड सीड्स और बीज। Each part performs its particular function. हर हिस्सा अपना एक ख़ास किस्म का काम सर अंजाम देता है। रूट जड़। The root is present under the ground. जड़ ज़मीन के नीचे होती है। Its branches spread in different directions, और इसकी शाखें मुख्तलिफ सिमतों में फैली हुई होती हैं। The roots anchor plants in the soil. जड़ें पौधे को ज़मीन के अंदर पकड़ कर रखती हैं। एंड एब्जॉर्ब वाटर, और पानी को जज्ब करती हैं। एंड मिनरल्स, और मादनियात को फ्रॉम द सॉइल, मट्टी से। Stem. The stem grows above the ground. तना ज़मीन के ऊपर बढ़ता है। A stem has many branches. तने की मुख्तलिफ शाखें होती हैं। There are many leaves on the stem and its branches. तने पर और उसकी शाखों पर बहुत से पत्ते होते हैं। The stem transports water and mineral from root to the leaves. ये जो तना होता है ये शाखों से लेकर पत्तों तक पानी और मादनियात को पहुंचाता है। It also supports the plant, और ये पौधे को खड़े होने में मदद देता है। यानी पौधा जो है वो तने के सहारे पर खड़ा होता है। जितना तना मजबूत होगा उतना ही पौधा सीधा खड़ा होता है। कुछ पौधे ऐसे हैं जिनके तने बहुत कमज़ोर होते हैं, तो आपने देखा होगा कि वो ज़मीन पर गिरे हुए होते हैं। Leaves. When you look at a plant, जब एक पौधे को आप देखते हैं, what is the first thing you notice, तो आपको सबसे पहले उसमें से क्या नज़र आता है? The first thing you usually notice in a plant is its leaf. जो सबसे पहले आपको जो चीज़ नज़र आती है वो इसके पत्ते होते हैं। Leaves are of different sizes and shapes. पत्ते मुख्तलिफ साइजेस के और शक्लों के होते हैं। Usually the leaves are green. ज़्यादातर पत्ते सब्ज़ होते हैं।
The important function of leaf is to make food for the plant.
पत्ते का सबसे अहम काम पौधे के लिए खुराक बनाना होता है।
Flowers. The flowering plants have beautiful flowers. फूलों वाले पौधों पर खूबसूरत फूल लगे होते हैं। Different plants have flowers of different sizes and colours. पौधों पर मुख्तलिफ साइज़ और मुख्तलिफ कलर्स के फूल होते हैं। Fruits and seeds are formed from the flowers. फूलों से फल और बीज बनते हैं। Did you ever wonder about the purpose of these colourful flowers? आपने कभी देखा है कि इन कलरफुल फूलों का मकसद क्या है? Seeds. When seeds are formed within the flower, the area surrounding the seed ripen into fruit. जब कोई बीज फूल के साथ बढ़ता है तो बीज के इर्द गिर्द पका हुआ फल लग जाता है। Some fruits such as mango, apricot, peach have only one seed. कुछ फल जैसे आम, आड़ू और खुबानी वगैरह का एक बीज होता है। Some fruits have many seeds such as watermelon, papaya and guava. और कुछ फल होते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा बीज होते हैं जैसे तरबूज, पपीता और अमरूद वगैरह। When a seed is sown, a new plant germinates from it. जब कोई बीज बोया जाता है तो उसमें से नया पौधा उग जाता है। अब इस सबक के अहम मेन पॉइंट्स देखते हैं कि इस सबक में हमने क्या-क्या पढ़ा है। Living things are divided into two main groups, plants and animals. जानदार चीज़ों को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, पौधे और जानवर। दूसरा की पॉइंट है plants make their food themselves. पौधे अपनी खुराक खुद बनाते हैं। Whereas animals depend on plants और अदर एनिमल्स फॉर फूड। जबकि जानवर अपनी खुराक के लिए दूसरे जानवरों और पौधों पर इन्हिसार करते हैं।
Both animals and plants need food, sunlight, water and air.
पौधों और जानवरों दोनों को ज़रूरत होती है खुराक, सूरज की रोशनी, पानी और हवा की। Number 4, animals are divided into two groups, vertebrates and invertebrates. जानवरों और पौधों को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, वर्टिब्रेट्स और invertebrates. Plants are divided into two major groups, flowering and non flowering plants. Plants को दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, फूलों वाले पौधे और बग़ैर फूलों वाले पौधे। Number 6, the number of the types of living things present in a particular place is called biodiversity. यानी एक ख़ास किस्म के जानदारों की तादाद जो एक ख़ास जगह पर मौजूद हो उसे बायोडाइवर्सिटी कहते हैं। Teeth, bones, lungs, heart, stomach, muscles and brain are the major parts and vital organs of the human body. दांत, हड्डियाँ, फेफड़े, दिल, मैदा, मसल्स और दिमाग इंसान की जिस्म के इंतहाई अहम हिस्से हैं।
Number eight, the function of teeth is to chew food. दांतों का काम खुराक को चबाना है। Bones protect body parts and help in movement. Bones जो है वो इंसान के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को बचाती हैं और हरकत करने में मदद करती हैं। The function of lungs is to bring air into the blood. फेफड़ों का काम खून में हवा को लाना है। Heart pumps blood into the body. दिल जिस्म में खून को पंप करता है। The function of stomach is to digest food. मैदे का काम खुराक को हज़म करना है। The muscles attached with bones move the body parts. Muscles जो हड्डियों के साथ जुड़े होते हैं जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को हरकत देते हैं। The function of brain is to control the function of other body parts. दिमाग का काम जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों के फंक्शंस को कंट्रोल करना है। Number nine, root, stem, leaf, flower and seed are the major parts of plant. जड़, तना, पत्ते, फूल और बीज पौधे के अहम हिस्से हैं। Number ten, the function of root is to anchor the plants into the ground and absorb water and minerals from the soil. जड़ का काम क्या है? जड़ का काम है पौधे को नीचे से मजबूती से बांध के रखना और पानी और मादनियात को मिट्टी से पौधे तक पहुंचाना। Number 11, the function of stem is to transport water and minerals from roots to the upper part of the plant. अब तने का काम क्या है? तने का काम है पानी और मिनरल्स को जड़ से लेकर पौधे के ऊपर वाले हिस्से तक पहुंचाना। Number 12, the function of leaves is to make food and produce oxygen. और पत्तों का काम है खुराक बनाना और ऑक्सीजन प्रोवाइड करना। The function of flower is to produce seed. और फूल का काम है बीज पैदा करना। द लास्ट है the seeds germinate and make new plants. बीज जो होते हैं उन्हें जब बोया जाता है तो वो दोबारा से उगते हैं और एक नया पौधा पैदा करते हैं।
तो ये था साइंस का फर्स्ट चैप्टर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस तरह की मज़ीद वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।